Hello Dosto, आज जो है हम कॉर्पोरेट लीगल फ्रेमवर्क का जो है Revision स्टार्ट करने जा रहे हैं from the very first unit जो कि रिलेटेड है कंपनी से, और हम पाँचों यूनिट्स का Revision करेंगे ताकि overall corporate legal framework subject क्या है और वो हमें क्या सिखाना चाहता है वो हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। So starting with the unit number one, पहला टॉपिक है हमारे सामने what does company mean. Company का मतलब क्या होता है? जैसे कि हमने बहुत सारे नाम सुने हैं, गूगल हो गया, टाटा हो गया, है ना, जियो हो गया, this are all types of company. अब कंपनी क्या होती है? तो company is an association of person. Company जो है लोगों से मिलकर बनती है जो उसमें कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं, यानी जो उसमें पैसा लगाते हैं उन पैसों को ही हम अकाउंटिंग लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, कैपिटल। जो कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं वो कंपनी फ्रेम करते हैं, और कंपनी जो है कानून की मदद से ही बनती है, इसलिए जो है कंपनी को आर्टिफिशियल पर्सन कहा जाता है क्योंकि वो लोगों को रिप्रेजेंट करती है। आइए देखते हैं what does company mean. Company is an association of person. जैसे कि अभी हमने बात की कंपनी किन से बनती है, लोगों से मिलकर बनती है। Who contributes capital, जो उसमें कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं वो कंपनी के मेन मेंबर्स हो जाते हैं, या जिन्हें हम शेयर होल्डर्स भी कहते हैं। ठीक है, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, अभी बेसिकली हमें इतना ही समझना है। It is an legal artificial person, और ये जो है कंपनी को लीगल आर्टिफिशियल पर्सन कहा जाता है, which is created by law and effaced by law. Company जो है लॉ के द्वारा ही बनाई जाती है, कानून की मदद से ही बनाई जाती है, और यदि कंपनी हमें बंद करना है किसी भी कारण से तो वो भी हम कानून की मदद से ही कर सकते हैं। इफेस्ड का मतलब होता है यहाँ पे आ, मिटाना। तो यदि हमें कंपनी को फिनिश आउट करना है, वाइंड अप करना है, तो वो भी हम किसकी मदद से कर सकते हैं, कानून की मदद से। कंपनी को आर्टिफिशियल पर्सन क्यों कहा गया है? क्योंकि लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं। जो कंपनी बनती, कंपनी खुद तो दिखती नहीं है, उसका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस तो है नहीं, वो लोगों से बनती है, तो लोग उसको रिप्रेजेंट करते हैं, इसीलिए कंपनी को जो है आर्टिफिशियल पर्सन कहा गया है। ठीक है, यहाँ हम कोशिश करेंगे कि हम उसको आसान भाषा में समझें ताकि जो है हर स्टूडेंट को जो है मदद मिल सके। ठीक है, उनको बेहतर समझ में आए। Okay, let us see Indian company law. अब ये जो कंपनी बनती है ये किसी एक्ट के तहत बनती है, तो जो हमारा इंडियन कंपनी लॉ है, जो इंडियन कंपनी कानून है या अधिनियम है, रेगुलेट्स द कॉर्पोरेशंस. जितनी भी कंपनी खुलेंगी फॉर्म्ड अंडर सेक्शन, जितनी भी कंपनियाँ जो बनती हैं वो किस सेक्शन के तहत बनेंगी, under section 220 of Indian companies act 2023। पहले जो है टू थाउजेंड, 2013 है, सॉरी 2013। पहले जो है ये कंपनीज एक्ट जो था that was 1956, companies act 1956 चलता था। फिर उसमें कुछ अमेंडमेंट्स किए गए, कुछ इंप्रूवमेंट्स किए गए और उसके बाद जो है, अ, इंडियन कंपनीज एक्ट 2013 जो है उसका नाम रखा गया, यानी उसी ईयर में हुए थे इसलिए उस एक्ट को जो है 2013 कर दिया गया। ठीक है, तो सेक्शन आप यदि याद कर पाते हैं कि कंपनियाँ जो है, जितनी भी कंपनियाँ बनती हैं कंपनीज एक्ट 2013 के अंडर सेक्शन 220 के तहत जो है बनती है। अब जो हमारा कंपनीज एक्ट बना हुआ है ये क्या है, इसमें रूल्स एंड रेगुलेशन लिखे हुए हैं कि कंपनी के लिए क्या कानून है, जब कोई कंपनी खोलेगा तो उनको किन-किन चीजों को फॉलो करना है, किन-किन चीजों का ध्यान रखना है, उसी को ही हम कहते हैं कंपनीज एक्ट 2013। अब इसके हिसाब से उन्होंने कंपनी की डेफिनेशन क्या कही है वो हम देखते हैं। अकॉर्डिंग टू कंपनीज एक्ट 2013 कंपनी का मतलब क्या होता है? Company means a company incorporated under this act और under any previous company law. Companies act 2013 जो है कंपनी के बारे में क्या कहती है? कंपनी यानी ऐसी कोई भी कंपनी जो या तो इस एक्ट के तहत यानी 2013 कंपनीज एक्ट 2013 के तहत या किसी प्रीवियस कंपनी लॉ के तहत यदि वो रजिस्टर्ड है तो वो कंपनी कहलाएगी। यानी ऐसा भी हो सकता है ना कोई कंपनी 1956 एक्ट के तहत रजिस्टर्ड हुई होगी तो वो भी कंपनी कहलाएगी, जो 2013 एक्ट के तहत रजिस्टर्ड है तो वो भी कंपनी कहलाएगी। और 56 के पहले जो कानून था यदि उसके तहत कोई रजिस्टर्ड है कंपनी तो वो भी आज के समय में कंपनी कहलाएगी। ठीक है, तो अभी हमने पर्टिकुलरली क्या देखा, कंपनी क्या होती है। कंपनी एक, अ, लोगों का समूह जो मिलकर, अ, कैपिटल कंट्रीब्यूट करता है और एक बिजनेस फ्रेमवर्क में लाता है, और इसको जो है हम लॉ के द्वारा ही बना सकते हैं और मिटा सकते हैं। फिर हमने कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग जो है डेफिनेशन देखी और कंपनीज एक्ट के किस सेक्शन में जो है कंपनी किस तरीके से इनकॉर्पोरेट होगी तो वो दिया हुआ है सेक्शन 220। आइए बढ़ते हैं आगे towards the characteristics of company. Company के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, या हम उसको फीचर्स के नाम से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो भी आप यही लिखेंगे, असेंशियल्स के नाम से पूछा जाएगा तो भी आप यही लिखेंगे, नेचर ऑफ कंपनी के बारे में पूछा जाएगा तो भी आप यही चीजें लिख सकते हैं। तो सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंपनी में यही है कि it is an artificial person. Company को जो है आर्टिफिशियल पर्सन क्यों कहा गया है? Because इस कंपनी जो है खुद नहीं दिखती है, इसको लोग बनाते हैं मिलकर, तो लोग रिप्रेजेंटेटिव होते हैं कंपनी के, that is why it is an artificial person. यहाँ पे आप चाहो तो उसको सेंटेंस में इस तरीके से भी लिख सकते हो कि नो फिजिकल एग्जिस्टेंस, कोई कंपनी का फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होता है। ठीक है, इस कारण जो है उसे आर्टिफिशियल पर्सन कहा गया है। Next, it is voluntary association of person. Company जो है लोग मिलकर जो है साथ में कंपनी बनाते हैं, वॉलेंट्री यानी अपनी विलिंगनेस पे कोई उनके ऊपर दबाव नहीं रहता है, कोई जो, जोर जबरदस्ती नहीं रहती, वो अपनी स्व इच्छा से जो है मिलकर, साथ में मिलकर पैसा जमा करके और कंपनी फॉर्म करते हैं, that is known as company. अब यदि इसको हम एग्जांपल ले लें, suppose there is A B C D, चार लोग हैं और इन चारों ने सोचा कि हम साथ में जो है पैसा कंट्रीब्यूट करके जो है आ, कुछ पैसा अमाउंट इकट्ठा करते हैं, जैसे अकाउंटिंग लैंग्वेज में हम क्या बोलेंगे, कैपिटल। इन्होंने कैपिटल कंट्रीब्यूट किया और उसको रजिस्टर्ड करवा दिया कि हम इस पर्टिकुलर चीज के लिए जो है अपना बिजनेस करेंगे और हम जो है कंपनी फॉर्म कर रहे हैं, तो ये कंपनी कहलाएगी। किसी भी एक्ट के तहत जो है उन्हें रजिस्टर्ड करवाना होगा। तो इन चारों मिलकर जो है उन्होंने कैपिटल, अब इससे जो कंपनी को जो भी प्रॉफिट होगा <coughs> सॉरी, वो इन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होगा। अब कंपनी जरूरी नहीं है ये चार लोग, बहुत सारे लोग मिलकर भी कंपनी बना सकते हैं। जब अभी हम बात करेंगे शेयर कैपिटल से रिलेटेड, तो ये बेसिकली कि कंपनी इस तरीके से जहां पे कुछ लोग मिलकर जो है कंपनी को फ्रेम कर सकते। अब ये कितने लोग हो सकते हैं, मिनिमम कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, या कितने तरीके की कंपनी, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वॉलेंट्री एसोसिएशन ऑफ पर्सन। अब created and effaced by law, company को जो है लॉ के द्वारा ही हम बना सकते हैं, कानून के द्वारा ही ये बन सकती है, और इफेस्ड बाय लॉ यानी ये कानून के द्वारा ही मिट सकती है, यानी किसी भी कारण से हमें कंपनी को वाइंड अप करना है यानी बंद करना है, या जिसे हम लिक्विडेशन ऑफ कंपनी भी कहते हैं, वो हम किसकी मदद से कर पाएंगे, कानून की मदद से, ठीक है। नेक्स्ट यदि बात करें कॉमन सील, हर कंपनी की जो है एक कॉमन सील होती है, यानी एक उसका ठप्पा होता है। यदि आप देखोगे तो लोगो आपको रिप्रेजेंट होता है बहुत सारी कंपनीज का, उसे ही हम कहते हैं कि वो पर्टिकुलरली कॉमन सील के तहत जो है काम करती है। सेपरेट लीगल एंटिटी, कंपनी जो है सेपरेट होती है उसके मेंबर्स से। जैसे कि हम यहाँ पे एग्जांपल लें कि ए बी सी डी ने मिलकर जो है कंपनी बनाई, कुछ कैपिटल कंट्रीब्यूट किया और उन्होंने जो कंपनी बनाई, तो अब कंपनी जो है एक अलग एंटिटी है, यूनिट है, और ये ए बी सी डी जो है ये अलग पर्सन है। ऐसा नहीं कहा जाएगा कि ए की ही कंपनी है, ए बी सी डी की ही कंपनी है, क्योंकि कंपनी काफी लोगों से मिलकर बनती, तो कंपनी की हमेशा एक अलग आइडेंटिटी होती है, कंपनी खुद में एक अलग यूनिट होती है। That is why it is a separate legal entity, ठीक है। परपेचुअल सक्सेशन, कंपनी जो है परपेचुअल यानी लगातार चलती रहती है। जैसे कि कंपनी बहुत सारे लोगों से बनी हुई है, तो ऐसे समय में हो सकता है कोई पर्सन जो है चला जाए, एक्सपायर हो जाए, और ऐसा हो सकता है नए मेंबर्स जो है जुड़ते जाएं, तो किसी का आना, मेंबर्स का आना या जाना लगा रहेगा, कंपनी खुद में जो है वो वर्क ऑन करती रहेगी, मेंबर्स चाहे उसके बदलते रहें, इसलिए जो है कंपनी को परपेचुअल सक्सेशन कहा गया है। ओके, लिमिटेड लायबिलिटी, यहाँ पे कंपनी के जो मेंबर्स हैं उनकी लायबिलिटी जो है, यानी उनका जो दायित्व है वो लिमिटेड है। ऐसा क्यों? सपोज यहाँ पे हमने जस्ट चार लोगों का ही एग्जांपल लिया है ए बी सी डी का। अब यहाँ पे ए ने जो है फोर लाख का कंट्रीब्यूशन किया है, वहीं बी ने जो है टू लाख का किया है, वहीं सी ने जो है यदि हम बात करें तो सिक्स लाख का कंट्रीब्यूशन किया है और वहीं जो है डी ने जो है चार लाख का कंट्रीब्यूशन किया है। अब इनका जो लायबिलिटी रहेगी कंपनी के प्रति, यदि कंपनी को लॉस होता है तो इसकी भरपाई जो है जितना जितना पैसा इन्होंने कंट्रीब्यूट किया है उतनी ही इनकी दायित्व की हिस्सेदारी रहेगी। अब जैसे इसका हम रेशियो निकालें फोर टू सिक्स और फोर का, तो इसको टू के टेबल से काट देते हैं हम, two is to one is to three is to two. अब जितना भी लॉस होगा वो इस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होके ए के ऊपर उतना लॉस हो जाएगा, यानी जिसने ज्यादा कंट्रीब्यूट किया है तो उसको लॉस जो है वैसा बियर करना पड़ेगा, यानी उसकी लायबिलिटी वैसी बियर होगी, और जिसने कम किया है उसके ऊपर लायबिलिटी कम आएगी, क्योंकि जो ज्यादा कैपिटल दे रहा है तो ऑब्वियसली बात है उसको प्रॉफिट भी ज्यादा मिलता होगा, जिसको हम डिविडेंड कहते हैं, जो आने वाले टॉपिक्स में हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये होता है कंपनी, फीचर्स ऑफ कंपनी हमने देखी। यदि आपके पास क्वेश्चन आता है what do you mean by company and its features, या सिर्फ ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है what do you mean by company, तो इसके फीचर्स को आप इसके मीनिंग्स में भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये सभी आ, क्या है, कंपनी की क्वालिटीज हैं, तो ऑब्वियसली ये हम कंपनी के मीनिंग में भी लिख सकते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं next topic, classification of companies, यानी कंपनी जो है कितने तरीके से बन सकती है। So that is known as classification of companies. तो अलग-अलग बेसिस होते हैं जिसके बेसिस पे हम कंपनी को बना सकते हैं या रजिस्टर करवा सकते हैं। सो let us सी, जो है हम कंपनी को जो है छह तरीकों से जो है क्लासिफाई करते हैं। सबसे पहला यदि हम बात करें on the basis of liability, आप कंपनी को बना सकते हैं लायबिलिटी के बेसिस पे। आप जो है लिखते भी जाइए ताकि जो है आपके नोट्स फ्रेम होते जाएं और आपको जो है इजीली आप उसको याद भी रख पाएंगे। तो लायबिलिटी के बेसिस पे कंपनी होती है लिमिटेड बाय शेयर्स, शेयर्स के द्वारा लिमिटेड। सेकंड होती है लिमिटेड बाय गारंटी, गारंटी के बेसिस पे जो है कंपनी बन सकती है। और तीसरी जो है कहलाती है अनलिमिटेड कंपनी। अब नाम से ही क्लियर है कि ये इसका मतलब क्या होता है। लायबिलिटी के बेसिस पे जो है कंपनी का विभाजन किया जाता है या डिवीजन किया जाता है। लिमिटेड बाय शेयर्स यानी जितने आपके शेयर्स होंगे उतनी ही आपकी लायबिलिटी बनेगी कंपनी में, उससे ज्यादा नहीं बनेगी। यानी कभी भी लॉस होता है या कोई भी लायबिलिटी आती है आपके ऊपर तो जितने आपके शेयर्स हैं, यदि कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स के अंदर जो है रजिस्टर्ड है तो जितने आपके शेयर्स रहेंगे उतनी ही आपकी लायबिलिटी होगी। फॉर एग्जाम्पल ए बी सी तीन लोग हैं, या फिर हम और डिवाइड कर देते हैं डी ई पांच मेंबर्स हैं। अब इन्होंने शेयर्स जो हैं सपोज हंड्रेड रुपीज का शेयर था, जिसमें से जो है सिक्सटी रुपीज का पेमेंट जो है ए ने कर दिया है, तो अब ए की लाइबिलिटी कितनी रहेगी, सिर्फ फोर्टी रुपीज ही रहेगी। अब इसमें सपोज बी के पास वन ट्वेंटी रुपीज के उसने शेयर्स खरीदे और बी ने जो है हंड्रेड रुपीज का पेमेंट कर दिया है, तो बी की लाइबिलिटी कितनी रहेगी, सिर्फ ट्वेंटी रुपीज ही उसको देने रहेगी। यानी लाइबिलिटी कितनी रहेगी, जितने शेयर्स हैं उतना ही दायित्व या लाइबिलिटी आपके बनेगी। That is known as limited by share. Limited by guarantee, जब कंपनी जो है लिमिटेड बाय गारंटी के वे में रजिस्टर्ड है कि हमने जो कंपनी फ्रेम की है वो कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है, तो यहाँ पे मेंबर्स ने पहले ही ये चीज क्लियर की, की कर देते हैं कि जो है हमारी जो भी लाइबिलिटी जब भी बनेगी तो हम इतनी की गारंटी ले रहे हैं, इतने अमाउंट की या इतने एसेट्स को हम कंट्रीब्यूट, तो कभी भी कंपनी को लॉस होगा या कोई डिफिशियंसी होगी तो जितने अमाउंट की उन्होंने गारंटी ली थी उतने तक की लाइबिलिटी बनेगी। That is company limited by guarantee. Unlimited company के तहत जो है लाइबिलिटी ऑफ द मेंबर्स जो है अनलिमिटेड रहती है। That is on the basis of liability company limited by shares, जिसमें शेयर्स तक की लाइबिलिटी लिमिटेड रहेगी, जितने शेयर्स हैं उतनी लाइबिलिटी। गारंटी में जितनी गारंटी आपने पहले मेंशन की होगी उतनी गारंटी आपको निभानी पड़ेगी जब भी कोई लॉस होगा। और तीसरी अनलिमिटेड में आपकी लाइबिलिटी जो है अनलिमिटेड होगी। ठीक है, ये हो गया पहला basis. Next, on the basis of number of members के बेसिस पे जो है कंपनी पहले तो दो टाइप की होती थी, अब जो है तीन टाइप की हो गई है। एक होती है प्राइवेट कंपनी, दूसरी होती है पब्लिक कंपनी, और तीसरी होती है प्राइवेट के अंदर ही आती है वो एक्चुअली, जिसे हम कहते हैं ओपीसी, यानी वन पर्सन कंपनी। यानी आज के समय में कोई एक पर्सन भी जो है यदि वो चाहता है कि मुझे कंपनी स्टार्ट करनी है तो he can और she can start the company, तो उसे ही हम कहते हैं ओपीसी, यानी वन पर्सन कंपनी। एक पर्सन ही जो है उसका कैपिटल कंट्रीब्यूशन करके जो है कंपनी को फ्रेम करता है। अब प्राइवेट कंपनी, पब्लिक कंपनी और ओपीसी में क्या डिफरेंस है, तो दोस्तों आप लिखते चलना है ना, ये जो है क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स यदि आएँगे एग्जाम में तो उसमें बन जाएगा, और ये one of the important topic भी है। ठीक है, यस। अब यदि हम देखें कि प्राइवेट कंपनी जो है किस टाइप की कंपनी है, तो प्राइवेट कंपनी में जो है ये डिफरेंस है प्राइवेट और पब्लिक के बीच में कि प्राइवेट कंपनी में मिनिमम मेंबर्स दो हो सकते हैं, दो लोगों से जो है प्राइवेट कंपनी बन सकती है, और मैक्सिमम जो है 200। और प्राइवेट कंपनी में जो पेड अप कैपिटल होती है वो जो है मिनिमम वन लाख होना चाहिए या फिर उससे ज्यादा, इससे कम नहीं कहलाएगी। तो यदि आप प्राइवेट कंपनी खोलना है तो paid up capital minimum one lakh और मैक्सिमम जो है ज्यादा हो सकती है, लेकिन मिनिमम वन लाख तो होना ही चाहिए। अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे प्राइवेट और पब्लिक कंपनी के बीच में डिफरेंसेस, लेकिन इनिशियली अभी हमें ये चीजें समझनी है, ठीक है। वहीं यदि हम पब्लिक कंपनी के लिए बात करें तो पब्लिक कंपनी में मिनिमम मेंबर्स कितने हैं, सेवन, और मैक्सिमम की जो है कोई लिमिट नहीं है, ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो minimum members in a public company seven and maximum there is no limit. और वहीं जो है यदि इसके हम पेड अप कैपिटल की बात करें, लिखिए आप पेड अप कैपिटल जो है इसका फाइव लाख या उससे ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। पेड अप कैपिटल जो है कितना होना चाहिए, फाइव लाख और मोर, यानी minimum paid up capital public company में कितना होना चाहिए, पांच लाख होना चाहिए, कम से कम पांच लाख होना चाहिए, उससे ज्यादा हो सकता है, उससे कम नहीं चलेगा। और रही बात ओपीसी की वन परसेंट, तो इसमें मिनिमम एंड मैक्सिमम मेंबर्स की यदि हम बात करें तो एक ही मेंबर से जो है कंपनी खुलेगी। और यहाँ पे जो है एक उसका क्राइटेरिया है कि यहाँ पे उनकी पेड अप कैपिटल जो है फिफ्टी लाख से ज्यादा नहीं हो सकती है, ठीक है, फिफ्टी लाख से ज्यादा नहीं हो सकती है, ये याद रखना है पेड अप कैपिटल, ठीक है। और इसमें एक और चीज का क्राइटेरिया दिया हुआ है कि जो एस टाइप की कंपनियां रहेंगी उनका एनुअल टर्नओवर जो है वो टू करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। यदि उससे ज्यादा होता है तो आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा कि ये प्राइवेट कंपनी में आप उसको कन्वर्ट कर लें, अदरवाइज वो ओपीसी नहीं कहलाएगी, इलीगल हो जाएगा वो, ठीक है। तो ये है initially private company, public company and OPC. आगे बढ़े, on the basis of size के बेसिस पे जो है अगेन दो तरीके की कंपनी होती है, एक होती है स्मॉल कंपनी और दूसरी होती है लार्ज कंपनी। अब स्मॉल कंपनी किस तरीके की कंपनी होती है? Small company is a company, जैसे ओपीसी के जो क्राइटेरिया है कि पेड अप कैपिटल जो है फिफ्टी लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो इसमें भी वही है, फिफ्टी लाख से जो है ज्यादा नहीं होनी चाहिए पेड अप कैपिटल। और सेकंड इसमें क्राइटेरिया ये है कि जो लास्ट ईयर का फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना है उसमें एनुअल टर्नओवर जो है टू करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो सेम ओपीसी जैसा ही इसका क्राइटेरिया है, लेकिन इसमें लास्ट ईयर का टर्नओवर देखना है, ठीक है, फाइनेंशियल। और लार्ज कंपनी की डेफिनेशन बहुत ही आसान है, बहुत ही लड्डू डेफिनेशन है कि लार्ज कंपनी ऐसी कंपनी जो स्मॉल कंपनी नहीं है, ठीक है, तो वो होती है लार्ज कंपनी साइज के बेसिस पे। अब बात करें ऑनरशिप के बेसिस पे जो है दो तरीके की कंपनी होती है, एक होती है गवर्नमेंट कंपनी, ओके, और एक होती है नॉन गवर्नमेंट कंपनी। इसको नीचे लिख लेते हैं हम, नॉन गवर्नमेंट कंपनी। अब इसमें क्या डिफरेंस है? गवर्नमेंट कंपनी ऐसी कंपनी जिसमें गवर्नमेंट की जो हिस्सेदारी है वो इक्यावन परसेंट जो है सब्सक्रिप्शन ऑफ शेयर्स जो है किसके हाथ में होना चाहिए, गवर्नमेंट के हाथ में होना चाहिए। अब ये गवर्नमेंट जो है स्टेट गवर्नमेंट भी कहला सकती है, सेंट्रल, कोई सी भी गवर्नमेंट हो लेकिन उनकी हिस्सेदारी 51% होनी चाहिए उस पर्टिकुलर कंपनी में। और नॉन गवर्नमेंट में 51% हिस्सेदारी जो है गवर्नमेंट के पास नहीं होनी चाहिए, तो ये किसके पास होगी? पब्लिक के पास होगी या वहाँ के मेंबर्स के पास होगी, किसी के पास भी हो सकती है, गवर्नमेंट के पास 51% हिस्सेदारी नहीं होगी। ठीक है, तो that is non government company. तो ऑनरशिप के बेसिस पे दो टाइप की कंपनी होती है, गवर्नमेंट एंड नॉन गवर्नमेंट। आगे कंट्रोल के बेसिस पे कंपनी बनती है, तो दो तरीके की कंपनी है कंट्रोल के बेसिस पे, एक होती है होल्डिंग कंपनी और दूसरी होती है सब्सिडरी कंपनी। इसे हम आ, समझने के, बेटर समझने के लिए हम ऐसा भी समझ सकते हैं कि होल्डिंग कंपनी यानी पेरेंट कंपनी होती है, सब्सिडरी कंपनी जो है चाइल्ड कंपनी होती है। होल्डिंग कंपनी ऐसी कंपनी होती है जो सब्सिडरी को चलाती है, है ना, उसको संभालती है, उसकी हर एक्टिविटी हर चीज पे जो है निगरानी डालती है। सब्सिडरी कंपनी को जो है कौन चलाती है? होल्डिंग कंपनी। उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को कौन देखती है? होल्डिंग कंपनी देखती है। तो that is holding and subsidiary. And last जो हमारा क्लासिफिकेशन है on the basis of incorporation यानी रजिस्ट्रेशन के बेसिस पे जो है कंपनी अगेन तीन में डिवाइडेड है। सबसे पहले बाय स्टेट नोटिफिकेशन के बेसिस पे या स्टेट ऑर्डर के बेसिस पे जो है कंपनी का क्लासिफिकेशन हो सकता है। सेकेंड जो है बाय स्पेशल एक्ट के तहत जो है कंपनी का रजिस्ट्रेशन हो सकता है और तीस यानी कंपनी फॉर्म हो सकती है। और तीसरा जो है कंपनी एक्ट के तहत जो है कंपनी का रजिस्ट्रेशन या फॉर्मेशन हो सकता है। अब क्या है इसका मतलब? बाय स्टेट ऑर्डर यानी गवर्नमेंट के ऑर्डर से जो है जिस भी टाइप की गवर्नमेंट चल रही है उस पर्टिकुलर कंट्री में उसके बेसिस पे कोई कंपनी फ्रेम करता है तो उसे हम स्टेट के ऑर्डर पे कहते हैं। जैसे कि पहले के समय में जो बनती थी ईस्ट इंडिया कंपनी हो गई, इस तरीके की कंपनी है जो कि आज के समय में प्रिवेल नहीं करती हैं। ठीक है, लेकिन हाँ क्लासिफिकेशन में पूछा जाएगा तो हम इस तरीके से लिखेंगे कि स्टेट ऑर्डर कंपनी जो स्टेट के ऑर्डर पे जो है इनकॉर्पोरेट होती है, एग्जाम्पल ईस्ट इंडिया कंपनी, और आज के समय में ये प्रिवेल नहीं होती है। फिर आई स्पेशल एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, है ना, पार्लियामेंट में स्पेशल एक्ट को पास ऑन करके कोई कंपनी फ्रेम की जाती है किसी स्पेशल पर्पस के लिए जो गवर्नमेंट की मदद करेगी, उसे हम कहेंगे स्पेशल एक्ट के तहत उस कंपनी का फॉर्मेशन हुआ है। जैसे कि एग्जाम्पल की यदि हम बात करें तो आरबीआई हो गई, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यानी reserve bank of India government की तरफ से सभी बैंकों के ऊपर निगरानी रखती है, तो ये स्पेशल पार्लियामेंट में एक्ट पास होकर आरबीआई का गठन हुआ था। ठीक है, ऐसे ही हो गई एलआईसी, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, या industrial development corporation of India. तो इस तरीके की जो कंपनी जो इस पार्लियामेंट में स्पेशल एक्ट पास करके जो है वैसी कंपनियाँ फॉर्म की गई हैं, तो that is by special act of parliament. और तीसरी जो है कंपनी एक्ट, किसी भी कंपनी एक्ट के तहत जो है रजिस्टर्ड की गई हैं उन्हें हम कहते हैं कंपनीज incorporated under Companies Act. तो ये है हमारा ओवरऑल क्लासिफिकेशन ऑफ कंपनी। छह बेसिस पे हम कंपनी को क्लासिफाई कर सकते हैं। कंपनी या तो प्राइवेट होगी या पब्लिक होगी या ओपीसी हो सकती है कंपनी लाइबिलिटी के बेसिस पे, लिमिटेड बाय शेयर्स गारंटी, है ना। साइज के बेसिस पे कंपनी छोटी हो सकती है या फिर बड़ी हो सकती है। ऑनरशिप के बेसिस पे holding company, sorry government and non government company. फिर ऑनरशिप के बेसिस पे हमने देखा holding company and subsidiary company, और लास्ट इनकॉर्पोरेशन के बेसिस पे देखा जो स्टेट ऑर्डर जो है आज के समय में प्रिवेल नहीं करता है। इसे आप स्टेट ऑर्डर या स्टेट नोटिफिकेशन भी कह सकते हैं कि स्टेट के नोटिफिकेशन पे जो है आपने कंपनी फॉर्म की। और यहाँ पे special act of parliament by special act, और तीसरा जो है कंपनी एक्ट के तहत जो है आपने कंपनी फॉर्म की है। ठीक है, अब यहाँ पे एक तो क्लासिफिकेशन ऑफ कंपनीज जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन आ जाता है कि difference between public company and private company. तो एक बार कुछ डिफरेंसेस हम देख लेते हैं कि पब्लिक कंपनी और प्राइवेट कंपनी के बीच में जो है क्या डिफरेंस है। तो यदि हम बात करें बेसिस की, तो सबसे पहले कि प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी, यदि हमें इनिशियली कोई आम इंसान को भी क्लासिफाई करना हो कि इनके बीच में जो है क्या डिफरेंस है, तो आप इसके नाम से जो है इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि कंपनी जो है प्राइवेट है कि पब्लिक है। तो यहाँ पे आप लिखिए नेम यूज्ड। तो कम, प्राइवेट कंपनी में हमेशा उस कंपनी के नाम के पीछे प्राइवेट लिमिटेड वर्ड आपको दिखेगा और पब्लिक कंपनी में आपको सिर्फ लिमिटेड वर्ड दिखेगा। ठीक है, पब्लिक कंपनी में यानी लोगों का पैसा डला होता है, इसलिए उसको पब्लिक कंपनी कहते हैं। फिर उसके बाद यदि हम सेकंड डिफरेंस देखें तो अभी हमने बात की थी उसके मीनिंग में कि मेंबर्स जो है, नंबर ऑफ मेंबर्स जो है प्राइवेट कंपनी में मिनिमम जो है कितने हो सकते हैं, दैट is to, और मैक्सिमम जो है कितने हो सकते हैं, दैट इज 200। और वहीं पब्लिक कंपनी की बात करें तो मिनिमम मेंबर्स जो हो सकते हैं that will be seven and maximum पे जो है नो लिमिट, कोई भी लिमिट नहीं है, कितने भी पब्लिक कंपनी में कितने भी मेंबर्स हो सकते हैं। फिर यदि हम बात करें इशू ऑफ प्रोस्पेक्टस, क्या पब्लिक कंपनी और प्राइवेट कंपनी प्रोस्पेक्टस इशू कर सकते हैं, तो प्राइवेट कंपनी जो है प्रोस्पेक्टस इशू नहीं कर सकती है, वहीं पब्लिक कंपनी को प्रोस्पेक्टस इशू करना जो है वो कंपलसरी है, तो ये कर सकती है। अब यदि नंबर ऑफ डायरेक्टर्स की बात कर लें तो नंबर ऑफ डायरेक्टर्स जो है प्राइवेट कंपनी में मिनिमम जो है दो हो सकते हैं और मैक्सिमम जो है कितने हो सकते हैं, यहाँ लिखते हैं फिफ्टीन। वहीं पब्लिक कंपनी की बात करें तो मिनिमम जो है थ्री हो सकते हैं और मैक्सिमम जो है फिफ्टीन हो सकते हैं। ठीक है, फिर इसके अलावा यदि हम डिफरेंस निकालें तो सब्सक्रिप्शन ऑफ शेयर्स यानी शेयर्स को पब्लिक को दे सकते हैं, तो प्राइवेट कंपनी जो है शेयर्स का सब्सक्रिप्शन नहीं करवा सकती है, वहीं पब्लिक कंपनी तो शेयर्स का सब्सक्रिप्शन करवा सकती है। ठीक है, फिर जो है नेक्स्ट पॉइंट यदि हम बात करें तो जो है ट्रांसफर ऑफ शेयर्स।
ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, तो transfer of shares private company को रेस्ट्रिक्शन होता है कि वो जो है अपने शेयर्स को ट्रांसफर नहीं कर सकती है, वहीं पब्लिक कंपनी जो है शेयर्स का ट्रांसफर जो है कर सकती है। So this is the difference, ठीक है। तो ये हो गया बेसिस ऑफ डिफरेंस, जो कुछ हमने डिफरेंसेस देख लिए। This is the fourth, fifth और सिक्स्थ, ठीक है। यस, तो ये है difference between private company and public company. इसके आगे जो है बहुत कुछ है कंपनी के बारे में, जैसे कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से होते हैं कंपनी के, तो डिटेल हम कंपनी से रिलेटेड पढ़ेंगे इन द नेक्स्ट क्लास। तब तक आप इसको रिवाइज कर लीजिए। With this, thank you for the session.